ओम शांति। तो बाबा ने बच्चों को सिलाई सिखाई जाती थी और हिसाब किताब भी पढ़ाया जाता था, परंतु साथ-साथ ईश्वरीय ज्ञान भी दिया जाता था। उदाहरण के तौर पर हिंदी भाषा का जो पाठ आत्मा से संबंधित था उसमें इस प्रकार लिखा रहता था, यह शरीर पांच तत्वों का पुतला है, आत्मा ही इस शरीर को चलाने वाली शक्ति है। आत्मा ही शरीर का आधार लेकर मुख के द्वारा कहती है कि ये हाथ पांव मेरे हैं। जानते हो कि यह मेरा मेरा कहने वाला मैं कौन हूं? मैं एक ज्योति स्वरूप अमर आत्मा हूं। मैं आत्मा सत चित्त हूं। मैं आत्मा इस सृष्टि में अपना पार्ट बजाने के लिए आई हूं। मैं इन कर्मेंद्रियों द्वारा कर्म करती हूँ, परंतु मैं इनसे अलग हूँ। इस प्रकार के और भी पाठ बने होते थे। साढ़े दस बजे आधी छुट्टी होने पर उन्हें फल आदि दिया जाता था। फिर ग्यारह बजे से एक बजे तक क्लास होता था। इसके पश्चात वे भोजन करके कुछ देर विराम करते थे। तीन बजे से लेकर फिर उनको आध्यात्मिक ज्ञान के विषयों पर सरल सरल संवाद, गीत आदि सिखाए जाते थे। फिर पांच बजे वो दूध पीते थे और छह बजे फिर घूमने जाते थे। साढ़े सात बजे रात्रि को वे वापस लौट आते थे और भोजन करते थे। रात्रि को साढ़े आठ बजे उन्हें शिष्टाचार तथा अच्छे गुणों संबंधी कुछ शिक्षा दी जाती थी। उन्हें खान पान की शुद्धि, जीवन में सादगी तथा अन्याय उच्च धारणाओं के बारे में भी सरल एवं प्रेरणादायक रीति से शिक्षा दी जाती थी। प्रतिदिन अंतिम पीरियड प्रतिदिन अंतिम पीरियड में अर्थात लगभग एक बजे के बाद दोपहर में सभी बच्चों को शांत समाधि में बिठाया जाता था। तब एक शिक्षिका ओम की धुन भी करती थी।
बच्चे भी उसके साथ ही धीमे स्वर में ओम की धुनी गाते थे। उस समय बहुत से बच्चे ध्यान अवस्था में चले जाते थे और कई बच्चे दिव्य रास करने लग जाते थे। वह दृश्य देखने जैसा होता था। छोटे छोटे बच्चे दिव्य दृष्टि द्वारा वैकुंठ के अनेक ऐसे साक्षात्कार करते थे और वहां के राजकुमारों की वेशभूषा, उनके रहन सहन, राज दरबार आदि आदि का ऐसा वर्णन करते थे कि सुनने वाले आश्चर्यचकित रह जाते थे और उनके दिव्य साक्षात्कारों का अनुभव सुन स्वयं उनके जैसा अनुभव पाने का लालायित होते थे। सभी बच्चे इकट्ठे ही पंक्ति में बैठकर भोजन किया करते थे। जब तक सभी को भोजन न परोस दिया जाए तब तक कोई भी भोजन खाना आरंभ नहीं करता था। वे शांतिपूर्वक भोजन करते थे। इस प्रकार बच्चों में अनुशासन, पारस्परिक प्रेम, शिष्टाचार तथा सफाई का गुण लाया जाता था। बच्चों के बिस्तर, उनके रहने का स्थान, स्नान गृह, उनके वस्त्र सभी इतने अच्छे स्वच्छ रहते थे कि देखते ही मन प्रसन्न हो जाता था। बच्चों की आंख मिचौनी, रस्साकशी, दौड़, कुर्सियों का खेल तथा अन्य खेल भी कराए जाते थे। फिर सायंकाल को सभी आत्मा रूप में स्थित होने का अभ्यास करते थे। इस प्रकार समय पर सब कार्यक्रम होता था। अंत में रात्रि को सोने के समय एक ग्रामोफोन रिकॉर्ड बजाया जाता था, जिसका गीत कुछ इस प्रकार से था: सोजा राजकुमारी सोजा। यह गीत सुनते हुए सभी आत्मस्वरूप की याद में शरीर को ढीला छोड़कर सुखपूर्वक सतोगुणी नींद में सो जाते थे। फिर प्रातः सवा चार बजे जागो मोहन प्यारे यह रिकॉर्ड बजता था और फिर सब उठ जाते थे। शिक्षा अधिकारियों द्वारा ओम निवास का परीक्षण। थोड़े समय में काफी लोगों को यह मालूम हो गया था कि ओम मंडली के प्रबंध से बच्चों के लिए एक ऐसा बोर्डिंग खुला है। कई शिक्षा संस्थाओं के संचालक तथा प्रधान अध्यापक अथवा शिक्षा क्षेत्र में कार्य करने वाले नामावर व्यक्ति कई बार अचानक ही इस बोर्डिंग को देखने आ जाते थे।
उनका यह विचार रहता था कि सूचना दिए बना अनायास ही जाकर, तो ये जो है यहाँ पर उनके फोटोज दिखाए गए हैं कि वो बोर्डिंग में किस तरह से उनकी व्यवस्था चलती थी और कहानी आगे चलेगी। तो इस चित्र में बताया गया है कि मन को स्वस्थ करने के साथ-साथ कैसे उस बोर्डिंग में तन का स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए भी कुछ खेल और ड्रिल कराए जाते थे। ये शक्ति दल अपने यूनिफॉर्म में समुद्र तट पर पंक्तिबद्ध खड़ा है। इस यूनिफॉर्म को पहनने से उनका स्त्री तत्व का भान अथवा देह अभिमान टूट जाता था। वे आत्मा को पुरुष तथा देह को प्रकृति निश्चित कर लेती थी और इससे उनमें अनुशासन तथा संगठन की भावना भी बढ़ जाती थी। विशेष बात तो यह है कि यह ड्रिल करते समय भी वे ईश्वरीय स्मृति में स्थित रहने का अभ्यास करते थे। कराची में, ये कराची का फोटो है जहां पर समुद्र तट पे जब बाबा लेकर जाते थे तो कराची में बाबा को समुद्र तट पर घूमने लेकर जाया करते थे और वहां एकांत में बैठकर प्रभु चिंतन के लिए वो कहा करते थे। क्लिफ्टन पर अथवा सागर के तट पर रेत के ढेरों पर बैठकर यज्ञवत्स आत्मचिंतन अथवा आत्म समाधि का अभ्यास करते थे। तो ये फोटो है। बाबा उन्हें समझाते थे कि एक परमात्मा की याद में टिकना ही एकांत है। अब यह ज्ञान हंस वापस लौट रहे हैं। तो बाबा पहले घुमाने ले जाते हैं और फिर जब वो घूम कर वापस आते हैं तो फिर इस तरह से वहां की फोटो है। तो हम पिछले पेज पर थे कि जो दूसरे जो प्रधान अध्यापक और शिक्षा क्षेत्र वाले जो होते थे वो अनायास ही विदाउट नोटिस आ जाते थे। तो वहां उनका ये विचार रहा करता था कि सूचना दिए बना अनायास ही जाकर वहां की सफाई सुधराई को, बच्चों को मिल रहे भोजन आदि को, वहां की शिक्षा पद्धति को और वहां लौकिक विद्या के साथ ही साथ आध्यात्मिक एवं नैतिक शिक्षा देने की प्रणाली को देखा जाए। उन्हें वहां ओम निवास के प्रबंधनकर्ता तथा शिक्षिकाएं खुली छुट्टी देते थे। वे बच्चों की पढ़ाई लिखाई आदि आदि के ढंग को देखते थे। वे लोग वहां पर राज ऋषि कुल जैसा वातावरण, वहां की स्वच्छता, वहां की भोजन व्यवस्था आदि आदि को देखकर बहुत प्रसन्न हो जाते थे। कुछ लोग सुझाव देते थे कि इस बोर्डिंग को पंजीकृत रजिस्टर किया जाए ताकि सरकार से कुछ आर्थिक व्यवस्था सहायता भी मिल सके।
क्योंकि वो सोचते थे कि सरकार से सहायता लिए बिना भला अधिक समय तक ये ओम मंडली इतना खर्च कैसे बर्दाश्त कर सकेगी। परंतु उन्हें बताया जाता था कि यह ईश्वरीय संस्था है, ईश्वर सब दाता है, इसलिए चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। कई बार शिक्षा अधिकारियों को के सामने बच्चे ओम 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 की ध्वनि सुनते सुनते ध्यान अवस्था में चले जाते थे और उन्हें इस संसार तथा देह की सुधबुध नहीं रहती थी। वे इस दृश्य को देखकर बहुत आश्चर्यचकित भी होते थे तथा हर्षित भी होते थे। जब वे बच्चे ध्यान अवस्था से नीचे उतरते थे तो वे उन बच्चों से पूछते थे कि उन्होंने क्या देखा। वे उन बच्चों के द्वारा वैकुंठ का विस्तृत वर्णन सुनकर बहुत ही गदगद होते थे। इस प्रकार की शिक्षा प्रणाली से बचपन में ही उनके संस्कार अच्छे और जीवन दैवी बन जाता था। बहुत के, बहुत से बच्चों के कई लौकिक संबंधी माता-पिता आदि भी उसी भवन में रहते थे, परंतु चूंकि बच्चों की दिनचर्या और रहने की व्यवस्था ही ऐसी थी कि उन्हें अवकाश ही नहीं मिलता था, इसीलिए अब उनका अपने माता-पिता तथा संबंधियों से कोई संपर्क नहीं रहा था और इसी के फलस्वरूप उनका अपने माता-पिता आदि के साथ न लगाव या मोह में रह सका। अतः लौकिक विद्या प्राप्त करने के साथ-साथ उन्हें एक उन्हें एक लाभ यह भी हो गया था कि देह के संबंधों के भान से न्यारे होने के विषय में भी वो सफलता प्राप्त कर रहे थे। यूं तो बच्चों में चंचलता होती है और रूठने, अधिक बोलने आदि आदि का स्वभाव भी होता है, परंतु उनके इन संस्कारों को बदलने के लिए बाबा सदा ज्ञान युक्त रीति ही बताते थे। इस विषय में ब्रह्मा कुमारी चंद्रमणि जी ने कहा, बच्चे अपने पुराने संस्कारों के कारण चंचल होते ही थे। उनकी चंचलता को जब हम ठीक नहीं कर सकती थी तो हम बाबा से कहती थी, बाबा ये बहुत तंग करते हैं, अब हमें क्या करना चाहिए, इन्हें कैसे सुधारा जाए। बाबा कहते थे, इन्हें कभी भी मारना पीटना नहीं, उन्हें पीटना गोया हिंसा करना है। बच्चे जिस प्रकार की भूल करते हैं आप उसे उसी प्रकार भूल से होने वाली हानि का उन्हें ज्ञान दो। जो भी बुराइयां उनमें है उसे छोड़ने से क्या लाभ होगा, यह बातें उन्हें भली भांति समझाओ। यदि उनकी कोई यदि उनकी कोई उचित मांग है तो फिर उसे पूरा करो। आप उनके मन को प्यार और ज्ञान द्वारा जीत लो तो फिर वे आपके इशारे पर ही चलेंगे। उन्हें यह भी समझाओ कि फलाना कर्म करने से मनुष्य का पाप बनता है, जिसका फल मनुष्य को यहाँ या धर्मराजपुरी में दंड के रूप में भोगना पड़ता है। इस प्रकार उनकी आदतों को सुधारो, उन्हें मारो मत। बाबा कहते थे, इन बच्चों ने घर छोड़ा है और अब यहाँ हॉस्टल में ही उनका आवास निवास है। अतः यह भी इनका एक प्रकार का त्याग ही तो है। इनकी बुद्धि का तथा कर्मेंद्रियों का पूर्ण विकास नहीं हुआ है। ये बड़े मनुष्यों से बहुत सी बातों में भी अच्छे होते हैं। आप इन्हें आत्मिक दृष्टि से देखकर उन्हें समझाओगी तो इन पर शीघ्र ही इसका प्रभाव पड़ेगा। फिर भी यदि ये अधिक चंचलता करते हैं तो इनकी जो प्यारी चीज हो आप वो बंद कर दो तो भी वो सुधर जाएंगे। इसी प्रकार चंचलता करने वाले बच्चे का जिस बच्चे से अधिक प्यार होता है उससे बात करने में के लिए भी उसे मना कर दिया जाता था। उसे कहा जाता था कि जब तक तुम सुधरते नहीं हो तब तक इस बच्चे से तुम्हें बात करने की मना है। इस प्रतिबंध से तंग आकर वह बच्चा शीघ्र ही सही रास्ते पर आ जाता था। इसके अतिरिक्त बाबा के एक युक्ति यह भी बताई, बाबा ने एक युक्ति यह भी बताई, जो बच्चा उद्दंड हो, अधिक चंचलता करता हो, उसे क्लास में अलग ही एक कोने में बिठा दो और उससे बोलो ही मत। हम ऐसा ही करती थी और उसकी पढ़ाई पर जो ध्यान देती थी, परंतु उसे अलग जरूर बिठा देती थी। इससे वे भी सुधर जाते थे। हर एक प्रकार की विद्या के अध्ययन के बाद परीक्षाएं होती ही है। इसी ईश्वरीय विद्या पढ़ने वालों की परीक्षाएं भी यहाँ पर होना जरूरी है। ज्ञानवान और योगी के बारे में प्रसिद्ध है कि वे निंदा स्तुति, मान अपमान, हर्ष शोक आदि में समान रहते हैं और विघ्नों को हर्ष से पार करते हैं तथा सहन करते हैं। अतः अब ऐसी ही परीक्षाएं ईश्वरीय विद्या पढ़ने वालों के सामने आई। वह कैसा रूप धारण करके आई और उन्हें कैसे पार किया, अब ये हम आगे पढ़ेंगे।
लोक लाज, भय और निंदा की परीक्षाओं से पार होना। इस प्रकार बहुत नर नारी ज्ञान अमृत पीते, अच्छे नियमों का पालन करते अपने जीवन का कल्याण कर रहे थे। परंतु ऐसा हुआ कि कई माताओं के पति जो कि अपने व्यवहार के सिलसिले में कुछ काल के लिए विलायत में गए हुए थे, अब जब वापस लौटे तो उन्होंने भोग विलास की कामना की। विषय विकारों के प्यासे पति अपनी काम चेष्टा पूरी न होने के कारण अबला नारियों पर अत्याचार करने लगे। वे उन्हें ओम मंडली में जाने और ज्ञान अमृत पीने से रोकने लगे। परंतु जिन्होंने इतने समय से ज्ञान अमृत पीकर अपने जीवन को पावन बनाया था, अब वह शक्तिमय आत्माएँ अपने ऊपर काम कटारी कैसे चलाने दे सकती थी? वे अमृत पिए बिना कैसे रह सकती थी? जिन्हें यह निश्चय हो चुका था कि अब परमपिता परमात्मा पवित्र सतोप्रधान सृष्टि की पुनर्स्थापना कर रहे, करना चाहते हैं और हमें अब आसुरी कर्म छोड़ देवी देवता बनना है, वे आत्मा का हनन करने वाले इस हलाहल विष का कैसे सेवन कर सकती थी? वे तो अब ज्ञान की मस्ती में निम्नलिखित गीत गाया करती थी। मैं क्षेत्र नगर की शक्ति हूँ और ओम मंडली में रहती हूँ, स्वधर्म का पालन करती हूँ, नित्य शांत समाधि करती हूँ। मैं ज्ञानामृत पिलाती हूँ नित्य विष्णु अर्थ शुद्ध सेवा में। है ज्ञान ही मेरा जीवन धन, नित्य देश बेगमपुर में रहती हूँ। निज आनंद स्वरूप ओम हूँ मैं, जीवन मुक्ति मौज उड़ाती हूँ। सुन ज्ञान वैस बंसी बजाती हूँ, नित्य गोविंद के गुण गाती हूँ। यह सृष्टि मेरा है गुलशन, खुद मस्ती में नित्य रहती हूँ। अतः वे विनम्र भाव से हाथ जोड़कर पति से कहती थी, आत्मन, हम आपके और विश्व के कल्याण की कामना करती हैं और इस घर को वैश्यालय की बजाय शिवालय अथवा मंदिर बनाना चाहती है। आप श्री नारायण के समान देव स्वभाव को धारण कीजिए और हम श्री लक्ष्मी के समान देवी बनेगी तो यह घर पावन तथा स्वर्ग तुल्य हो जाएगा। आर्यपुत्र, अब क्यों न हम अपनी पतित गृहस्थी को गृहस्थ आश्रम अर्थात आश्रम के समान पवित्र बनाएं।
देखो, आपसे हमारा प्यार कम नहीं हुआ है। हाँ, केवल हमारा इतना दृष्टिकोण अवश्य बदला है कि अब हम आपको आत्मिक दृष्टि से देखती हैं और आपसे आत्मिक ही स्नेह करती हैं। आप भी परमपिता परमात्मा के अमर पुत्र हैं, हम भी प्रभु पुत्री हैं। अतः आओ उस परमपिता के साथ हम दोनों का जो नाता है उस नाते को सामने रखकर धर्म अर्थात पवित्रता के मार्ग पर चले। देखो, हम गृहस्थ, घर गृहस्थ के सभी धर्मानुकूल कर्तव्यों को पहले से भी अधिक उत्तरदायित्व और परिश्रम से निभाएंगी। जो कार्य हमने पहले शायद न, कभी नहीं किया था वह भी हम करेगी। यहाँ तक कि यदि आपको थूकना होगा ना, तो हम पिकदान की बजाय अपने हाथ भी आगे करने के लिए संकोच नहीं करेंगी। परंतु अब हम ज्ञान गंगाओं को, शिव शक्तियों को, ज्ञान परियों को, प्रभु पुत्रियों को स्वीकृति और सहयोग दो कि हम इस घर को पावन बनाएं, इस पर चले, इस पर लगे माया के दाग धब्बों को धो डाले तथा मनोविकारों को राख कर दे। आप काम वासना के लिए हमसे प्रस्ताव मत किया करो। अब प्रभु हमसे पवित्र रहने का प्रस्ताव कर रहे हैं, क्योंकि अब ये कलयुग का अंत होने वाला है। समय को पहचानो, हमारी बात मान लो। आप भी ज्ञानामृत का एक प्याला पीकर अपने भविष्य को उज्जवल बना लो। सहयोग दो कि हम अपने गृहस्थ को कमल पुष्प के समान बनाएं। आपसे केवल पवित्रता की ही भीख मांगती है। यह पवित्रता ही हम आत्माओं की प्यास है। हम आत्माओं ने अनेक जन्म विषय विकारों में गोते ही तो लगाए हैं, परंतु हम ज्ञान मीराओं को अब इस एक जन्म के लिए, शेष थोड़े से समय के लिए तो पवित्र रहने दो, क्योंकि हमने अब काम को मन से निकालकर श्याम को अथवा राम को इसमें बिठाया है। इस प्रकार वे अपने अपने पति को पवित्र बनने के लिए जो प्रेरणाएं देती थी, वह प्रेरणा इस गीत के सुरों में भरी है। जीवन की घड़ियां या जीवन की घड़ियां यूं ही न यो ही न खो, ज्ञानी बनो, योगी बनो। चादर न लंबी तान से केसो, यो पवित्र बनो, योगी बनो। चोला यही है कर्म का, सौदा यही है धर्म का। धोना जो चाहे जीवन को धो, ज्ञानी बनो, योगी बनो। ओम से मनवा अब शाद कर, उजड़ा हुआ घर आबाद कर। ओम की माला में, ओम की माला मन में पिरो, ज्ञानी बनो, योगी बनो। परंतु उन आत्माओं, उन माताओं का यह अनुनय, विनय, उनका निवेदन, आवेदन उल्टे मटके पर पानी की तरह अथवा रेत पर घी की तरह व्यर्थ ही जाता था। जैसे अफीमची अफीम के बिना या शराबी शराब के बिना नहीं रह सकता और हाय शराब, दो शराब इस प्रकार की फरियाद करता है, वैसे ही वे भी हाय विकार, हाय विष इस प्रकार काम भोग के लिए व्याकुलता प्रकट करते हैं। काम की कामना पूर्ण न होने से उनमें फिर क्रोध की ज्वाला प्रज्वलित होती और उससे उनकी बुद्धि पर पर्दा पड़ जाता और वे बड़ी निर्दयता से फिर मारते पीटते। पत्नी कहती कि विष छोड़ अमृत पियो, परंतु पति पति कहता हमें तो विष का प्याला चाहिए। वास्तव में एक विशेष बात यह भी हुई थी कि दो तीन महिलाओं को उनके पतियों ने बहुत मारा पीटा था, यहाँ तक कि उन्हें चोटें भी लग गई थी और उनसे खून भी निकल रहा था। उन्होंने फिर महिलाओं के जेवर उतार दिए थे और उनका स्त्री धन भी ले लिया था और जो वस्त्र उन्होंने पहने हुए थे उनको भी फाड़ कर उन्हें घर से निकाल दिया था। उन माताओं ने दूसरे दिन ओम मंडली के सत्संग में पहुंचकर दूसरी माताओं बहनों को अपना हाल सुनाया। जब सभी ने देखा उन माताओं को ऐसे पीटा गया है कि उन्हें निशान पड़ गए हैं और उन अबलाओं का मायके से लाया गया जेवर आदि भी उतार कर उन्हें निकाल दिया गया है, तो इस दृश्य का उनके मन पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ा। उन्होंने सोचा, क्या इस समाज में स्त्रियों का बस यही मान है? जिसे धर्म पत्नी कहा जाता है, वह जब धर्म के मार्ग पर चलती है तब क्या उन्हें मंतव्य के अनुसार साधना करने का उन्हें यह दंड मिलता है? उन्हें अर्धांगिनी, हाफ पार्टनर कहा जाता है, परंतु व्यावहारिक जीवन में तो उसे एक पशु की भांति बुरी तरह पीटा जाता है। अतः इस वृत्तांत से माताओं का मन टूट गया और कन्याओं ने सोचा कि हम ऐसा विवाह नहीं करेगी जिसके परिणाम स्वरूप ये हालत हो। हम ऐसे कामी, क्रोधी और विकारी मनुष्य से शादी नहीं करेगी। अतः उन्होंने इस प्रकार का गीत बना लिया था। खबरदार होकर सुनो प्यारी बहनों, अज्ञानी नरों से सगाई न करना। हे आज कल के विकारी बने नर, क्षणिक प्रेम में फस तबाह न होना। खाते मांस मदिरा बने सर्वभोगी, ऐसे विकारी का दर्शन न करना। खोया चाल चलन है बुरी संगतों में, भला ऐसे नर का भरोसा क्या करना। करो देख ज्ञानी पति प्यारी बहनों, केवल रूप धन पर कच्चा कच्चाई न करना। स्वधर्म न भूले घड़ी भी एक जो, ऐसे पति का पल्ला तुम पकड़ना। स्वयंवर लिए खूब सोचो विचारो, सीता सती सम गले फूल धरना। फलेगा फूलेगा गुल जो खिलेगा, जगत का उद्धार वह निश्चय समझना। सोचने की बात है कि माताओं कन्याओं ने अपनी ही माता जाति का जो तिरस्कार देखा और उन पर अत्याचार भी देखा, तो उन्होंने स्वयं अपने मन से ही पवित्र रहने का निर्णय किया था। इसमें बाबा क्या कर सकते थे? बाबा ने गीता के ये महावाक्य सुनाया करते थे कि हे वत्स, काम ज्ञानवान मनुष्य का महाशत्रु है, अथवा काम क्रोध और मोह नरक के द्वार है। इन महावाक्यों को सुनकर काम विकार को छोड़ने का निर्णय तो माताओं ने स्वतः अपनी ही इच्छा से किया था। अतः यदि बाबा उनसे कहते भी तो वे फिर काम क्रोध को नहीं अपनाती, परंतु लोग उनकी भावना को न समझकर उन पर बहुत अत्याचार करते थे। उन कामातुर पति लोगों ने तो क्या, उनके माता-पिता और बुजुर्गों ने भी धर्म शर्म छोड़कर उन माताओं से आग्रह किया कि पति से वासना भोग करो। न केवल इतना ही किया, बल्कि वे एक कमेटी बनाकर अपना अथवा पंचायत लेकर बाबा के पास गए। उन्होंने दादा के सामने ऐसी तीन माताओं का मामला रखा जिन्होंने अपने अपने पति को विषय भोग के लिए इनकार कर दिया था।
वह पति लोग खूब शराब पीने व कबाब खाने वाले थे और विलायत से लौट कर आए थे। विषय भोग का प्रस्ताव पति द्वारा अस्वीकार होने पर उन्होंने उन महिलाओं पर बहुत अत्याचार किया था। सिंध पर, सिंध में उस अत्याचार की खूब चर्चा चल पड़ी थी। एक पति ने तो न्यायालय में मुकदमा भी चालू कर दिया था। उस मामले को लेकर पंचायत के लोग बोले, दादा, आप इनसे कहो कि ये अपने पति से विषय भोग करे। परंतु बाबा ने उन्हें कहा, मैं तो ज्ञान अमृत पिलाने की सेवा कर रहा हूँ। मैं इन्हें ये कैसे कह सकता हूँ कि ये विषय विकार में डूबे? यह सत्संग में न आना चाहे तो भी वो उनकी इच्छा है, परंतु जिस काम विकार की गीता में नरक का द्वार कहा गया है, उस विकार के लिए मैं कैसे उन्हें सुझाव, अनुमति अथवा आज्ञा दे सकता हूँ? बाबा ने उनको यह भी कहा कि मेरी अपनी लौकिक पुत्री भी ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करती है। मैं स्वयं भी आश्चर्यचकित हूँ कि ब्रह्मचर्य की यह आज्ञा इन्हें और मुझे कौन देता है। इन्हें बड़ों का कहना तो मानना चाहिए, परंतु ये क्यों नहीं मानती है? ये भी उस परम पिता की आज्ञा के कारण विवश है और मैं भी। बाबा ने ये भी कहा, मैं तो इन आत्माओं का एक सेवक हूँ, मुझे तो प्रभु ने इनकी सेवा के लिए निमित्त बनाया है, तब मैं इनका सेवक इन्हें आज्ञा कैसे दे सकता हूँ? देखो, मैं कोई मेरी आज्ञा पर नहीं, ये कोई मेरी आज्ञा पर नहीं है, बल्कि जो इनको आज्ञा देने वाला है वही मुझे भी अपनी आज्ञा पर चला रहा है। अतः आज्ञा देने वाला कोई और है, मैं तो स्वयं ही आज्ञा का पालन करने वाला हूँ। इस विषय में भी उन दिनों का एक गीत बना हुआ था, जिसका पहला पद था, सेवक अच्छे थी ओम मंडली में सेवा करण वास्ते। इसका भावार्थ यह था कि दादा कहते हैं, मैं तो एक सेवक हूँ, ओम मंडली में सेवा करने के लिए आया हूँ। बाबा ने यह भी कहा कि यह तो इनके घर का आपसी मामला है, मैं इसमें कैसे दखल कर सकता हूँ। अब सोचने की बात है कि जबकि उन महिलाओं को दिव्य साक्षात्कार हो चुके थे, उन्होंने ईश्वरीय ज्ञान और पवित्रता का रसास्वादन भी कर लिया था और दूसरों की दूसरी और अज्ञान काल में विकारी जीवन भी देख लिया था, तो अब किसी के कहने से विषय वासना के जीवन में कैसे प्रवेश करती?
उनको तो किसी का कहना वैसे भी व्यर्थ था। वे तो अब दो तीन वर्षों से इस गीत के भावार्थ में ही टिक गई थी। ज्ञान ही मन का मीत रे सखीरी, ज्ञान ही मन का मीत, जगत में राखो ज्ञान से प्रीत। मंडली गीता की मुरली बजावे, मन को प्रभु की याद दिलावे। यही बुद्धि योग की है रीत, सखीरी सीता और राम की प्रीत। मन मस्ताना ठोर न पावे, मेरा मेरा सदा ललचावे। उसे ओम अर्थ से जीत, सखीरी ज्ञान खड़क से जीत, जगत में राखो ज्ञान से प्रीत। अतः उन्हें पवित्रता ब्रह्मचर्य के नियम का इस दृढ़ता से पालन करता देख लोगों में हलचल शुरू हो गई। अब वे सोचने लगे कि हमने ऐसा सत्संग कभी नहीं देखा है। यदि माताएं ब्रह्मचर्य का पालन करेंगी तो इस सृष्टि की वृद्धि कैसे होगी? उन्हें यह तो मालूम ही नहीं था कि सतयुग अथवा देवयुग में और त्रेता युग में मैथुनी सृष्टि नहीं होती है, बल्कि उस काल के सतुगुणी लोग अथवा देवी देवताओं में काम वासना नाम मात्र भी नहीं होती है। और तब सृष्टि मनोबल और पवित्रता बल से अर्थात योग बल से पैदा होती है और अब उसी सृष्टि की फिर स्थापना हो रही है। दूसरी बात, इस सत्संग में लोगों ने यह भी देखा कि यहाँ ईश्वरीय ज्ञान देने के कार्य में प्रायः माताएं व कन्याएं ही निमित्त बनी हुई है। अब तक तो उन्होंने यही देखा था कि हर सत्संग में पुरुष ही शास्त्र सुनाते हैं तथा कथाएं करते हैं। तीसरा, लोगों ने यहाँ दिव्य साक्षात्कार की भी धूम मची देखी, जिसे वे अपने तमोगुणी संस्कारों के कारण तथा अशुद्ध खान पान के कारण समझ नहीं पाए। अतः जिन सिंध जिन सिंधव की लोगों की विलायत से लौटने के बाद काम चेष्टा पूरी नहीं हुई थी, उन्होंने अब पंचायत को लेकर शोर मचाया। तो उस माया नगरी के और बहुत से धर्म विमुख लोग भी उनसे मिल गए। वे घर घर में जाकर कहने लगे कि कन्याओं, माताओं अथवा पुत्रों पौत्रों को इस सत्संग में जाने से रोको, वरना हम बिरादरी में आपका बहिष्कार कर देंगे। कुछ एक को तो डराया धमकाया भी और पीटा भी गया कि वे अपनी पुत्रियों या पत्नी आदि का ओम मंडली में जाना बंद करें।
वहां के मुखिया लोगों का शहर पर काफी दबदबा था और कई समाचार पत्रों की व्यवस्था समितियों अथवा बोर्ड में, जैसे कि सिंध ऑब्जर्वर नाम का समाचार पत्र में भी उनका ऊंच स्थान था या उनकी ऊंच पहुंच थी। अतः उन सब ने मिलकर एक हंगामा शुरू कर दिया। कुछ एक समाचार पत्रों ने उनका खूब सहयोग किया। कल तक जिस सत्संग में स्वयं वे मुखी और चौधरी लोग जाया करते थे अथवा अपनी बहु बेटियों को उसे सम्मिलित होने के लिए सहर्ष स्वीकृति का पत्र देते थे अथवा दादा के कार्य की भूरी भूरी सराहना करते थे, आज उसके विरुद्ध उन्होंने आंदोलन शुरू करने के लिए एक संगठन बनाया जिसका नाम उन्होंने एंटी ओम मंडली रखा। उस मंडली का प्रधान बनाया गया मुखी मंधाराम जी को, जो कि दादा के एक निकट संबंधी और प्रशंसक थे और स्वयं भी इस सत्संग में आते थे। अब लोगों ने उन्हें भड़काया था। उन्हें कैसे भड़काया गया, इस विषय में भी एक बड़ा दिलचस्प वृत्तांत है जो कि निम्नलिखित है। बाबा ने पतित पावन परमपिता परमात्मा की तथा परम धाम की स्मृति दिलाने के लिए उस मुखी को एक ग्रामोफोन रिकॉर्ड सौगात के रूप में दिया था। वह रिकॉर्ड थोड़े दिन पहले प्रचलित हुआ था। उसमें भरा हुआ जो गीत था वो इस प्रकार था: इस पाप की दुनिया से और कहीं ले चल, चित्त चैन जहां पाए ले जल्द वहीं ले चल, इस पाप की दुनिया से और कहीं ले चल, लोगों की जुबानों से, दुनिया की निगाहों से, अब और कहीं ले चल, अब और कहीं ले चल, इस पाप की दुनिया से। जब लोगों को यह पता लगा कि मुखी को यह रिकॉर्ड मिला है तो उन्होंने मुखी को कहा कि इस रिकॉर्ड में जादू है, इसे हाथ नहीं लगाना, न घर वालों को हाथ लगाने देना, वरना आप लोगों को भी जादू लग जाएगा। हम एक जादूगर को बुला लाते हैं, वह आकर आपको बताएगा कि इस रिकॉर्ड में कैसा जादू है। मुखी जी तो डर गए। वो बोले, अच्छा, जादू टोना वाले को लेकर आओ। लोग ऐसे, लोग ऐसे व्यक्ति को ले आए जो टोने, झाड़ा फूकी, तावीज आदि का काम करता था। वह आकर बोला, आह, इस रिकॉर्ड पर तो जादू का खूब असर हुआ है। आप लोग बड़े खुशनसीब है कि आपने इसे हाथ नहीं लगाया, वरना बस लोगों ने ईंटें पत्थर रोड़े उठा उठाकर उस रिकॉर्ड को मारे ताकि उसमें भरा हुआ जादू अच्छी तरह से निकल जाए, कहीं ऐसा न हो जाए कि उसके, उसके किसी हिस्से में छुपा हुआ जादू निकलकर वो किसी को लग जाए। देखिए अब ये संसार की कैसी हालत हो चुकी है। एक व्यक्ति जिसका धंधा ही लोगों को ता, ता, ताबीज देना है और जिसे यही बताकर लाया है, लाया गया है कि इस रिकॉर्ड में जादू भरा हुआ है और उसे निकालने के लिए हमारे साथ चलो, उसके कहने पर सभी लोगों ने अपने विवेक का प्रयोग भी नहीं किया और वे पत्थर मार मार कर जादू को भगाने में लग गए। कभी-कभी समझदार और सयाने लोगों को का भी क्या हाल हो जाता है। इतना समय ज्ञान सुनने से जिन लोगों का जीवन बदला था, क्या वो जादू से बदला था? इतने लोगों को ज्ञान मिलने से जो शांति मिली थी, क्या वो जादू से मिली थी? बच्चों बच्चियों की शिक्षा आदि का यह सब प्रबंध जादू के लिए किया गया था? वाह रे अभागे लोग, ईश्वरीय ज्ञान तो प्राय लुप्त हो चुका था, परंतु क्या तूने सामान्य विवेक भी खो दिया है? रस्मों, कर्म कांडों और जादू टोना की भरपार में तू ऐसा भटक गया है कि बुद्धि पर लोहे का पर्दा बन गया है। सोचिए कि यदि ओम मंडली के तपस्वियों के पास कोई ऐसा जादू होता तो वे देश के नेताओं तथा अनन्य लोगों को लगाकर उनको अपने वश नहीं कर लेते। सच है कि यदि कोई व्यक्ति बनावटी हीरो की दुकानों वाले बाजार में सच्चे हीरो की दुकान खोल ले तो उसके हीरे भी झूठे ही मानेंगे ना। युवा चाहे कितने भी प्रमाण अपनी सच्चाई के लिए दे, लोग उस पर विश्वास नहीं करेंगे, बल्कि कोई विरला ही पारखी जो अपने विवेक का निष्पक्ष प्रयोग करता होगा उसके हीरो का सौदा करने को तैयार होगा। ठीक यही वृत्तांत परमपिता परमात्मा के साथ होता है। जब वह ज्ञान रत्नों को ऐसे संसार में आकर लोगों को देने लगते हैं जिनके यहाँ टोने, झाड़ा फूकी और झूठे जादू प्रचलित है, यह क्या जाने कि परमपिता परमात्मा का ज्ञान ही सच्चा जादू है। वो जिसको लग जाता है वो अपने जीवन में से बुराइयों को छोड़ देता है, परंतु लोग उसे बदला हुआ देखकर सोचते हैं इस पर तो जादू हो गया है। सचमुच ऐसा खुदाई जादू तो सभी पर होना चाहिए कि जिससे आसुरी स्वभाव वाला मनुष्य बदलकर देवता बन जाए। हाँ, तो एंटी ओम मंडली बनाई गई थी और उसके प्रधान थे यह मुखी मंदाराम जी, जिनके भड़काए जाने का वृत्तांत हम ऊपर लिख आए हैं। उन्हीं मुखी मंदाराम जी के पुत्र की धर्म पत्नी दादा की अपनी बड़ी लड़की थी। कुछ घरेलू खटपट तथा दुर्व्यवहार के कारण दादा की वह पुत्री अपने पिताजी दादाजी के यहाँ चली आई थी। अतः मुखी मंधाराम जी बहुत ही गुस्से में थे। उन्होंने अपना साथी बनाया अन्य एक सेठ को। उस सेठ के एक पुत्र की मृत्यु होने के बाद उसकी बहू से जायदाद के बंटवारे के विषय में कुछ झगड़ा था। सेठ की वह बहू दादा के सत्संग में जाती थी और वे ओम मंडली के निकट ही एक बिल्डिंग में रहती थी। वह सेठ दादाजी का एक मित्र था और प्रशंसक भी था। उसने दादा को कहा कि वह उसकी उस बहू पर दबाव डाले कि वह वापस उसके माना सेठ के घर में जाकर रहे और जायदाद के बंटवारे का प्रश्न छोड़ दे। दादा ने इस बात से इनकार किया, क्योंकि एक तो यह वो उनका अपना निजी घरेलू झगड़ा था, जिसमें दादा ने हस्तक्षेप करना अनुचित समझा, और दूसरा उस बहू का जो कानूनी अधिकार था वह तो उसे मिलना ही चाहिए था ना। अपना अधिकार मांगने के लिए उसे रोकना दादा को एक अन्याय करने जैसा कर्म मालूम होता था। परंतु उसे सेठ को यह आशा न दी कि दादा जो कि उसके पुराने मित्र थे उन्हें इनकार कर देंगे। अतः वह भी बहुत क्रोधान्वित हुए। अतः मुखी मंदाराम जी ने तथा उस सेठ ने ओम मंडली को नीचा दिखाने की बात सोची। उस सेठ ने इस कार्य के लिए एंटी ओम मंडली को काफी आर्थिक सहयोग दिया। कुछ दिन पहले तक जो मुखी व सेठ ओम मंडली के सत्संग में आते थे और ज्ञान अमृत पीते थे, अब उन्होंने शास्त्र प्रसिद्ध राहु जैसा पाठ बजाने की ठान ली। एंटी ओम मंडली का विशेष उद्देश्य यही था कि यदि दादा अथवा ओम मंडली संपूर्ण ब्रह्मचर्य की धारणा के प्रचार से न टले तो उन पर प्रतिबंध लगवा दिया जाए। एंटी ओम मंडली ने लोगों पर दबाव डाला और इसके प्रमाण, उसके परिणाम स्वरूप जो कन्याएं या माताएं ओम मंडली के सत्संग के लिए आती थी, उन्हें माता पिता, सास ससुर, पति आदि ने पांच पांच सात सात ताले लगाकर कठोर कोठरियों में बंद कर दिया और उन पर सख्त पहरा रखने ल, रखा जाने लगा। उनके साथ ऐसी निर्दयता से व्यवहार किया जाने लगा कि जिनका कोई वर्णन नहीं कर सकता। पवित्रता की प्रबल शिक्षा देने वाले, धर्म के मार्ग पर चलने का प्रेरणादायक संदेश देने वाले तथा दृढ़ मनसा से उच्च आदर्शों की स्थापना करने वाले तथा किसी नवीन विचारधारा को प्रस्तुत करने वाले व्यक्तियों पर इस प्रकार के अत्याचार पहले भी होते ही आए हैं। इतिहास इस बात का साक्षी है, परंतु लोग इतिहास के पाठ से लाभ नहीं उठाते और फिर ऐसी परिस्थिति सामने आने पर अपनी असहिष्णुता व रूढ़िवादिता का तथा बर्बरता का पाठ फिर दोहराते हैं। अभी सौ वर्ष ही हुए थे कि लोगों ने स्वामी दयानंद की स्पष्टवादिता, अंधविश्वास के विरुद्ध किए गए प्रचार ने प्रचार तथा सदाचार युक्त जीवन जीने के लिए दी गई शिक्षा के लिए उन पर जगह जगह पत्थर बरसाए थे। उन्हें डराया था, धमकाया था और अंत में एक व्यक्ति ने उन्हें विष देकर उनका जीवन भी ले लिया था। हजरत ईसा के पवित्र आदेशों, उपदेशों का स्वागत लोगों ने उन्हें शूली पर चढ़ा कर किया था। हजरत इब्राहिम ने जब लोगों को ये शिक्षा दी कि वे जड़ और भूतों को देवता मानकर उनकी पूजा करने के बजाय एक परमात्मा को याद करे, तो उन्हें लोगों का कड़ा विरोध सहन करना पड़ा था। जब महात्मा बुद्ध ने वर्ग भेद और जाति प्रांति के भेद को मिटाने अथवा संभव सम्यक ज्ञान और सम्यक आचार इत्यादि का उपदेश दिया, तो उन, उनके चचेरे भाई ने और कर्मकांडी पंडितों ने उनका कड़ा विरोध किया था। जब हजरत मोहम्मद ने मूर्ति पूजा का विरोध किया और कुरीतियों से भरे समाज के सुधार का यत्न किया, तो लोगों ने इतना झगड़ा किया कि आखिर उन्हें मक्का छोड़कर मदीना जाना पड़ा। जब मंसूर ने अनहलक का नारा लगाया तो सभी जानते हैं कि उससे साथ क्या बीती। सिख लोग अपने गुरुओं के साथ हुए अत्याचारों का वर्णन गुरुद्वाराओं में इन शब्दों में किया करते थे।
आडिया नाल चिड़वाए गए, रेता विच तपाए गए, खला नुचवाइयां गईयां, चखियों ते चढ़ाए गए, पर उन्होंने सी नहीं की दी। इतिहास में इस बात का स्पष्ट उल्लेख है कि मुगलों के जमाने में नानक देव जी को पकड़कर उन्हें मजदूरी का काम करने पर लगा दिया गया था। तेग बहादुर जी का भी शीश काट दिया गया था। वीर वैरागी की भी खाल उतार दी गई थी। गोविंद सिंह जी के बच्चों को दीवार में जिंदा चुनवा दिया गया था। मीरा को भी गिरधर के साथ प्रेम करने के कारण विष का प्याला पीना पड़ा था। पुराने जमाने की क्या बात करें, अभी पचास वर्ष ही तो हुए हैं कि अहिंसा, सत्य, ब्रह्मचर्य के पुजारी तथा प्रचारक तथा स्वतंत्रता के लिए देश को नेतृत्व कराने वाले महात्मा गांधी जी को भी गोली का निशाना बनाकर उनकी हत्या कर डाली थी। केवल धर्म की बलिविधि वेदी पर ही लोगों को कष्ट सहन नहीं करने पड़े, बल्कि वैसे भी जब कभी किसी प्रतिभाशाली व्यक्ति ने समाज को कोई नया सिद्धांत दिया, चाहे वो सिद्धांत कितना भी सच क्यों ना हो, लोगों ने उस व्यक्ति को भी आड़े हाथों लिया है। उदाहरण के तौर पर जब गैलीलियो ने कहा कि पृथ्वी गोल आकार वाली है, तो बाइबल वालों ने मानने से पुराने पंथी लोगों ने उन्हें नास्तिक अथवा काफिर बताकर उस पर बहुत सितम ढोए थे। ऐसे उदाहरण से तो इतिहास भरा पड़ा है, कहाँ तक वर्णन करते रहे। वास्तव में बात यह है कि जनता का यह स्वभाव ही है कि वह एक तो इस बात को भूल जाती है कि एक व्यक्ति डाकू से बदलकर वाल्मीकि बन सकता है, स्त्री की काया के मोह जाल में फंसे तुलसी की तरह बदलकर रामायण जैसा काव्य रच सकता है, कबीर की तरह जुलाहा अथवा निम्न जाति का होकर भी समाज को कोई अच्छा पाठ पढ़ा सकता है, भरतहरि की तरह राज्य भाग्य छोड़ पर भी वैराग्य वृत्ति को धारण कर सकता है। बाल्यावस्था में मन को कोई बात अच्छी लग जाने पर हकीकत राय की तरह और गोविंद सिंह जी की पुत्रों की तरह अत्याचार एवं कष्ट सहन करने के लिए भी दृढ़ संकल्प वाला हो सकता है।
दूसरी बात यह है कि जनता एक पिटे पिटाए मार्ग पर ही सदा चलना चाहती है। यदि कोई दूसरा व्यक्ति परिश्रम से कोई अन्य छोटा और अच्छा मार्ग बनाकर उन्हें अपने अनुभव के आधार पर उस मार्ग पर सुखपूर्वक जनता यात्रा करने के लिए प्रेरित करे तो जनता को तो संकोच होता है और इसीलिए जनता की भेड़ चाल प्रसिद्ध है। इसीलिए ही समाज को मोड़ने के लिए सितारकों की काफी विरोध और कष्ट सहन करने ही पड़ते हैं और कड़ी आलोचना तथा आरोपों के लिए भी तैयार रहना ही पड़ता है। और तीसरी बात है कि जनता को स्मरण शक्ति की, जनता की स्मरण शक्ति इतनी कमजोर है कि वह किसी के द्वारा गई की गई भलाई को और अच्छे, उसके अच्छे कार्य को उस द्वारा किए हुए उपकार को शीघ्र ही भूल जाता, जाया करते हैं और उसे दूसरे ही, दूसरे की पलकों में तिनका भी शहतीर की तरह दिखाई देने लगता है और वह वाकपटु, बुलियार, स्वार्थी, पुराने पंथी तथा आतंक ढाने वाले लोगों का जल्दी साथ दिया करते हैं अथवा उन्हें अपना साथी बना लिया करती हैं। बस ठीक इसी तरह, ठीक यही बात ओम मंडली तथा बाबा के साथ हुई। लोगों ने ये जानने की कोशिश नहीं की कि दादा जो कि स्वयं एक गृहस्थ और व्यापारी हैं, उन्होंने स्वयं की जिसने पवित्रता अथवा संपूर्ण ब्रह्मचर्य का पाठ पढ़ा है और दादाजी को जो दिव्य साक्षात्कार हुए हैं, वह साक्षात्कार कराने वाली शक्ति कौन सी है? जो माताएं पहले घर में घूंघट ओढ़े चार दीवारें में पिंजरे के पंछी की तरह कैद रहती थी और बेजुबान थी, उन्हें उच्च ज्ञान का कथन करना किसने सिखा दिया था और उनको इतना आत्मिक बल किसने दे दिया था? दादा को कलयुगी सृष्टि के महाविनाश और सतयुगी श्री कृष्ण राज्य की सृष्टि के जो दिव्य साक्षात्कार हुए थे, उनका संपूर्ण उल्लेख क्या था और उस पूर्व दृष्टि के अनुसार, भविष्य दर्शन के अनुसार जब व्यक्ति का तथा समाज का क्या कर्तव्य था? लोगों को तो चर्म चक्षुओं से साधारण सा मनुष्य दादा लेखराज ही दिखाई देता था। दादाजी के तन में प्रवेश करके ब्रह्मचर्य का पाठ पढ़ाने वाले परमपिता परमात्मा शिव को तो वो देख ही नहीं सकते थे, क्योंकि प्रभु का दिव्य अस्तित्व तो दिव्य दृष्टि से ही देखा जाना जा सकता है।
जबकि उन लोगों में दिव्य दृष्टि का अभाव था। अतः वे अपने संस्कारों, मंतव्यों तथा आदर्शों से मजबूर थे। दूसरी ओर स्वयं दादा ईश्वरीय शक्ति के सामने मजबूर थे। ऐसी परिस्थिति में वह प्रायः सिंधी में एक मुहावरा कहते थे, वाट वेंदे वाम्भड़ का पाथो। इसका भाव यह था कि जैसे अपनी राह जाते हुए किसी ब्राह्मण को ख्वामखा किसी कार्य में कोई बांध ले, वैसे ही मेरे साथ हुआ है। दादा तो अपने गृहस्थ व्यवहार और व्यापार में व्यस्त व्यस्त रहते थे, परंतु परमपिता परमात्मा शिव ने ही उनमें प्रवेश, दिव्य प्रवेश अथवा सिन्नवेश करके उनके मुख द्वारा पवित्र जीवन का पाठ पढ़ाया था। अतः दादा उन लोगों को दोषी नहीं मानते थे, बल्कि कहते थे कि इन्हें परमपिता परमात्मा की पहचान नहीं है, इसी के लिए, इसलिए ही ये लोग वैर विरोध करते हैं। ये लोग इस भ्रांति में है कि मैं कार्य करा रहा हूँ, इन्हें यह तो मालूम ही नहीं है कि मैं स्वयं भी ईश्वरीय बंधन में बंधा हुआ हूँ। परमात्मा का अपना तो कोई तन नहीं है, इसीलिए जब वह मेरे तन में आकर इन इन्हीं के कल्याण के लिए इन्हें ब्रह्मचर्य व्रत की शिक्षा देते हैं, तो यह अपने सामने मुझे देखकर मुझ पर ही गाली के रूप, गाली रूप फूल चढ़ाते हैं। इनका कोई दोष नहीं है, क्योंकि इन्हें ऐसे ग्रंथ और शास्त्र पढ़ाए गए हैं और जिसमें लिखा गया है कि ब्रह्मा सरस्वती पर मोहित हो गया, शिव मोहिनी को देखकर कामातुर हो गया, श्री कृष्ण ने गोपियों के चीरहरण किए, आदि आदि। और ऐसे ऐसे आख्यान अथवा कथानक सुन संसार में यह काम विकार की रीति रस्म तो सदा से चली आई है। काम महाशत्रु है, यह पाठ अब वे बिल्कुल ही भूल चुके हैं। ओम शांति।